हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हो आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि Bina Agent ke Dubai kaise jaaye। दरअसल जो लोग नए हैं उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि दुबई कैसे जाएं, दुबई का वीज़ा कैसे मिलेगा। और इस समय एक वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। एक लड़का है जो कि दुबई में काम करने के लिए आया था एजेंट के थ्रू, और वो रो रहा है और योगी और मोदी से गुहार लगा रहा है कि प्लीज़ हमको घर बुला लीजिए। तो गाइस, ऐसा उन्हीं लोगों के साथ होता है जो लोग एजेंट और ऑफिस के बारे में पता नहीं करते हैं और चले आते हैं और घर पे रहते हैं तो कहते हैं कि भाई मैं दुबई में जाके कोई भी काम कर सकता हूँ, बट एक बार हमको दुबई भेज दीजिए। अभी वो दुबई आ गया, दुबई में काम करने के लिए नानी याद आ रही है, ठीक है। तो गाइस, आप कभी भी विदेश आना तो एजेंट ऑफिस के बारे में पता करके ही आना, नहीं तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। तो आगे आप लोगों को वीडियो में पूरा प्रोसेस से बताएंगे कि Bina Agent ke Dubai kaise jaaye। बट आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब और साथ में घंटी का बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वर्कर से रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, दुबई आने के कई रास्ते हैं, चाहे आप वीडियो पे आ सकते हैं, मैन पावर ऑफिस से आ सकते हैं, नहीं तो लिंक्डइन और इंडीड जैसे साइटों पे अप्लाई करके आ सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें, अगर आप दुबई विजिट वीज़ा लेकर आते हैं तो आपका टोटल खर्च कितना होगा और कैसे जॉब मिलेगा। गाइस, सबसे पहले बता दूं कि हर कोई विजिट वीज़ा पे आ करके यहाँ पे जॉब हासिल नहीं कर सकता है, क्योंकि सबके पास उतना पैसा नहीं होता है और जॉब हासिल करने के लिए अंदर क्षमता नहीं होती है, क्योंकि उसके लिए आपको इंग्लिश आना चाहिए और दुबई में घूम करके आपको जॉब सर्च करना आना चाहिए, ठीक है। तो जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जो 10 तक पढ़े हैं, काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनको इंग्लिश वगैरह नहीं आती है, तो उनके बस की बात नहीं है, क्योंकि उनके पास पैसा भी नहीं है और नॉलेज भी नहीं है कि दुबई में जा कर के वहाँ पे ढूंढ करके जॉब हासिल कर सके, ठीक है। ये वही बंदा कर सकता है जिसके अंदर काबिलियत है कि मैं दुबई जा कर के ढूंढ करके जॉब हासिल कर सकता हूँ, ठीक है, जिनके अंदर काबिलियत है। सबके बस की बात नहीं है कि दुबई में भी वीज़ा लेकर के जा कर के दुबई में जॉब हासिल कर सके, ठीक है। तो अगर आप दुबई विजिट वीज़ा लेकर आना चाहते हैं तो कम से कम 2 महीने का विजिट वीज़ा लेकर के आइएगा। 1 महीने का लेकर के आएंगे तो आपको 1 महीने के अंदर जॉब नहीं मिलेगा, तो आपके ऊपर फाइन भी आ सकता है। तो इसके लिए आप 2 महीने का विजिट वीज़ा लेकर के आएंगे तो आपके लिए काफ़ी समय रहेगा जॉब ढूंढने के लिए। तो अगर आप 2 महीने का विजिट वीज़ा लेते हैं प्लस टिकट, ये दोनों मिला करके आपका 25 से 30 हज़ार रुपये खर्चा होगा, मान के चलिए 30 हज़ार रुपये, ठीक है, वीज़ा और टिकट मिला करके। उसके बाद कम से कम आपके पास 40 हज़ार रुपये होना चाहिए, क्योंकि दुबई जाएंगे तो दुबई में आपको रूम बुक करना पड़ेगा, प्लस खाने के लिए पैसे चाहिए, प्लस ट्रैवल करेंगे, इधर उधर इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे तो उसके लिए किराया चाहिए, ठीक है। तो एक नॉर्मल रूम बुक करेंगे तो कम से कम आपका 500 दरहम लगेगा। उसके बाद खाने के लिए 400 दरहम चाहिए, ट्रैवल करेंगे तो उसके भाड़ा चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मिला करके आपका टोटल तकरीबन 80 हज़ार रुपये खर्चा हो जाएगा, ठीक है। आप एक्स्ट्रा पैसा लेकर के जाएंगे, आपको जल्दी जो मिल जाता है 10 या 20 दिन में, एक महीने में, तो जो आपका पैसा है वो आपके पास ही रहेगा, ठीक है। अगर आप एक्स्ट्रा पैसा नहीं लेके जाते हैं, वहाँ पे आपको कोई देने वाला नहीं है, आप भूखे रहेंगे तो भी आपको यहाँ पे कोई देने वाला नहीं है। तो इससे आप एक्स्ट्रा पैसा लेकर के जाएंगे, जल्दी जॉब मिल जाएगा तो आपके लिए ईजिली हो जाएगा। थोड़ा ज़्यादा समय लगता है तो आपके पास पैसा है, आप मैनेज कर सकते हैं, लेकिन आपके पास पैसा नहीं रहेगा तो आप यहाँ पे दूसरे के सामने हाथ नहीं फैला सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये गल्फ़ कंट्री है, अपना इंडिया या बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल नहीं है, ठीक है। तो ऐसे दुबई अगर आप आते हैं विजिट वीज़ा लेकर के तो तकरीबन आपका सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये लग सकता है। और यहाँ पे जॉब हासिल करने के लिए आपको तमाम ऑफिसों पे जाकर के इंटरव्यू देना पड़ेगा, अपना सीवी कंपनियों के ईमेल पे भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वही लोग कर सकते हैं जो पढ़े लिखे हैं, ठीक है, क्योंकि मुंह से बोलने के लिए बहुत आसान है, लेकिन तो जब करना पड़ता है तो बहुत ही मुश्किल होता है। इसीलिए कह रहे हैं कि दुबई में विजिट वीज़ा पे आकर के जॉब सर्च करके ज्वाइन करना सबके बस की बात नहीं है। तो गाइस, अगर आप इंडिया में हैं, इंडिया से ऑफिस से आना चाहते हैं तो आपको किस ऑफिस से आना चाहिए, कैसे आना चाहिए, उसके बारे में बता रहे हैं। तो देखिए, अगर आप इंडिया में हैं, ऑफिस से आना चाहते हैं तो आपको उसी ऑफिस से आना है जो गवर्नमेंट से लिंक है, यानी कि जो मैन पावर ऑफिस है और गवर्नमेंट से लिंक है। क्योंकि अगर आप उस ऑफिस से आ रहे हैं, वो ऑफिस वाला आपसे फ्रॉड कर रहा है तो आप कंप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप विदाउट गवर्नमेंट ऑफिस आएंगे, आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको ऑफिस के बारे में जानकारी नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको तमाम ऑफिसों का लिंक मिल जाएगा, आप जा कर के देख सकते हैं और आ सकते हैं। चेन्नई, तमिलनाडु, केरला, यूपी, बिहार, हर जगह ऑफिस है मैन पावर, लेकिन तो हर जगह अच्छी मैन पावर ऑफिस नहीं है। जैसे दस है तो दस में से दो तीन ऑफिस अच्छी हैं, नहीं तो ज़्यादातर फ्रॉड ऑफिस वाले करते हैं, ठीक है। तो ऑफिस से अगर आप आएंगे तो कम से कम आपका चार्ज पड़ जाएगा सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये। अगर आप बीस वीज़ा लेकर आते हैं, मैन पावर ऑफिस से आते हैं, तो आपका टोटल सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये खर्चा पड़ सकता है। कोई मैन पावर ऑफिस वाले साठ से सत्तर हज़ार रुपये में भेजते हैं, कोई मैन पावर ऑफिस वाले अस्सी से नब्बे हज़ार रुपये भेजते हैं। तो सबका अपना अपना चार्ज होता है, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि जब भी आप दुबई आना है तो मैन पावर ऑफिस से ही आना और ऑफिस के बारे में अच्छे से पता करके ही आना, नहीं तो आपका वही हाल होगा जो आगे वीडियो में मैं बताया था, जो लड़के के साथ अभी हो रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हर ऑफिस वाला ऐसा करता है, और मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि हर एजेंट ऐसा करता है, लेकिन तो ज़्यादातर एजेंट अभी के टाइम में ऐसा ही कर रहे हैं। वहाँ पे बोलते हैं कि मैं जा कर के आपको अच्छी कंपनी में लगवाऊँगा, यहाँ पे भेजने के बाद सप्लाई कंपनी में लगा देते हैं, तब आदमी लोगों को समझ में आता है। तब जब भी एजेंट से आना, ऑफिस से आना, तो ऑफिस और एजेंट के बारे में अच्छे से पता कर लेना, उसके बाद ही आप उसके थ्रू आना, नहीं तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। मैं बहुत सारी वीडियो में बताया हूँ कि अगर आपको दुबई जाना है एजेंट और ऑफिस से, तो एजेंट और ऑफिस के बारे में पता करके ही आना है। अगर आप पता करके नहीं जाएंगे तो आपके साथ फ्रॉड हो सकता है, क्योंकि एजेंट और ऑफिस वाले लोग बताते हैं कि वहाँ पे जाएंगे तो आपको स्टार्टिंग में चालीस से पैंतालीस रुपये सैलरी मिलेगी, नहीं तो यहाँ पे आने के बाद सीधे उल्टा हो जाता है, पच्चीस से तीस हज़ार रुपये में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो गाइस, सोच समझ के आना विदेश, क्योंकि यहाँ की जो लाइफ होती है काफ़ी स्ट्रगल भरी होती है, ठीक है।
घर से कहने में बहुत आसान होता है कि हमको कोई भी काम में भेज दो, मैं जाकर के वहाँ पे कर सकता है, लेकिन तो यहाँ पे आने के बाद समझ में आता है कि काश मैं थोड़ा वक्त लेकर के कोई काम सीख करके सोच समझ के आया होता तो आज मेरे साथ ऐसा नहीं होता। ठीक है, तो काफ़ी लोग ऐसे कमेंट्स करते हैं कि भाई हमको दुबई बुला लीजिए, मैं कैसे भी कोई भी काम करके वहाँ पे रह सकता है। तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं है, आप घर पे हैं, आपको अच्छा लग रहा है दुबई देखने में, टीवी में, मोबाइल में, लेकिन तो यहाँ की जो रियलिटी है एक वर्कर ही बता सकता है। ऑलरेडी मैं खुद एक वर्कर हूँ और दुबई में जॉब करता हूँ और यहाँ से रिलेटेड आपको सारी जानकारी देने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो गाइस अगर एक वर्कर एक वर्कर की हेल्प नहीं करेगा तो दूसरा कोई फोरमैन या इंजीनियर सुपरवाइजर नहीं करेगा। तो जो रियलिटी है वो रियलिटी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो गाइस अगर आप दुबई वीट वीज़ा लेकर के आते हैं तो आपका साठ से सत्तर रुपये खर्चा होगा। मैन पावर ऑफिस से आते हैं तो भी आपका उतना ही खर्चा होगा। एजेंट से आते हैं तो एजेंट का कोई भरोसा नहीं होता है, साला एजेंट कोई डेढ़ लाख रुपये लेता है तो कोई एक लाख रुपये लेता है, कोई सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये लेता है। ठीक है, और दुबई में जॉब करना इतना आसान भी नहीं है और उतना मुश्किल भी नहीं है, मिनिमम है। ठीक है, अगर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें होती तो चालीस से पचास लाख इंडियन यहाँ पे काम नहीं करते और मैं भी यहाँ पे नहीं करता। तो गाइस जिनके ऊपर जिम्मेदारियाँ होती हैं, जो सोचता है अपने परिवार के बारे में, फैमिली के बारे में, वो यहाँ पे बहुत ईजिली से रह सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी नया बंदा होता है स्टार्टिंग में जब जाता है तो उसको थोड़ा मुश्किलें होती हैं, ठीक है, लेकिन तो ज़्यादा दिन नहीं, बस दो से तीन महीने। उसके बाद जब यहाँ का हवा पानी लग जाएगा, चार मित्र बन जाएंगे, तो उसका जाने का इच्छा यहाँ से नहीं करेगा। ठीक है, तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर करिए ताकि और दोस्तों की इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिले। नमस्कार, जय हिंद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ।